मेरी चिंताएं और बहुत बड़ी हैं मेरी चिंताएं बिहार को लेकर हैं बिहारीों को लेकर हैं बिहार की हालात के उपर नहीं जो परिस्तितियां बिहार में बनिस्पत बाकी राज्यों के बनी हुई हैं उन परिस्तितियों का जिक्र हमेशा मैंने बिहार फर्स बिहारी फर्स के माध्यम से किया बहुत जल्द मुझे लगता है गडबंधन को लेकर सीट शेरिंग को लेकर सीटों की संख्या को लेकर ये तमाम बाते बहुत जल्द साजा नमश्कार आप देखना शुकर चुके हैं फर्स बिहार मैं से लगते साथ कल चुराक पास्वान का वैशाली लोकसभा से जनसंबोधन था जहां पर उन्होंने बिहार की परिस्तितियों को लेकर चर्चा किया है साथी साथ गटबंदन वे किस गटबंदन के साथ रहेंगे इस लोकसभा चुनाओ में जिसको लेकर काफी कयासे लगाए जा रही थी तो उसको लेकर भी उन्होंने काफी पेचीता जवाब देते वी जनसंबोधन में कहा था कि वे बिहार की जनता के साथ हैं बिहार की जनता के गटबंदन के साथ हैं जिसको लेकर आज पत्तकारों ने उससे सवाल किया कि क्या वे एंडिये गटबंदन से नाराज चल रहे हैं तो उन्होंने इस पर भी कुछ साफ जवाब देते वे नहीं कहा उन्होंने कहा कि जो कुछ भी चीजे सी चेडिंग को लेकर है या जो भी मामला है जल्दी साफ हो जाएगा और जल्दी बे सब के साथ ये बुद्धा शेयर करेंगी पहले आप सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं चिराग पास्वार चिराग जी एक में एक में एक से करेंगा है जो परिस्तितियां बिहार में बनिस्पत बाकी राज्यों के बनी हुई है उन परिस्तितियों का जिक्र हमेशा मैंने बिहार फॉस बिहारी फॉस के माध्यम से किया बिहार को कैसे हम लोग विक्सित राज्यों की श्रेणी में लेकर जाएं उसकी चर्चा और चिंता बिहार फॉस बिहारी फॉस ने हमेशा की है और उसी लक्षे के साथ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं कि कैसे बिहार को विक्सित राज्य बनाया जाए यह सारी बाते आप सब के माद्यम से मैं भी सुनता रहता हूँ कि मैं किस दिन नराज हूँ मैं किस दिन खुश हूँ मेरी चिंताएं और बहुत बड़ी हैं मेरी चिंताएं बिहार को लेकर हैं बिहारीयों को लेकर हैं जहां तक रही बात गड़बंधन की मुझे लगता है इस अ मैटर आफ टाइम बहुत जल्द मुझे लगता है गड़बंधन को लेकर सीट शेरिंग को लेकर सीटों की संख्या को लेकर ये तमाम बाते बहुत जल्द साजा और मैं साजा बोल रहा हूं क्योंकि हम लोगी बाचीत मोर और लिस हो चुकी है मुझे लगता है बहुत जल्द हम लोग साजा भी करें जैसके हमें सुना किस तवर से चेलाग पाष्वान कह रहे हैं कि बिहार की परस्थितिएं की तले हमीशा से बिहारियों की स्थिती को लेकर बेबात करते आए और करते रहेंगे इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि नाराज़्की जैसी बात कुछ नहीं है और साथ Grad हो रही हैं गटबंदर के अंदर वे जल्जी जनता के सामने सारी बाते साजा करेंगी तो आपने सुना क्या कुछ कहा चिराख पास्वार ने एंडिये में स्वीट शेरिंग और गटबंदर के मुद्दों पर तो इस खार में वजब ना ही और खबरों के बने रहे हैं हमारे साथ हमार पास्वार ने कि ऑने साथ प्रयवाद वाल